Hello and welcome guys मैंण अभिशेक वड आप लोग देखे रहें में अभिशेक ड्रीम बोड तो दोस्तों आज की इस वीडिओ में मैं आपको बताऊंगा Samsung M31 इसके बारे में तो मैंने पहले एक वीडियो बना था इसके बारे में तो इस वीडियो में पूरा मैंने details में बात किया था आपसे कि क्या गया जो है आने वाला है जो उस time पे जो है प्रोसेसर अगेर रैम अगेर जो है दोस्तों आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल जाएगा तो अगर आपने वाले वीडियो नहीं देखा है तो फटटबट से जाओ और यह बढ़ियो देखो तो आपको जो है बैसर समझाएगा तो दोस्तों यहां पे बात ऐसा है कि M30s जो है आतो गया है लेकिन अभी बिक नहीं रहा है, सेल आगे आने वाला है और यहाँ पे सारे चीजे जो है मेंशन हो चुगा है, तो दोस्तो आपको इस वीड़ों में मैं आपको दिखाऊंगा कुछ दूसरे फोन के साथ इस फोन का कंपरिजन की क्या-क्या जो है एक्टा चीज़े जो एड क्या है इस मोबाइल के अंदर और दूसरे मोबाइल पे जो है सेम चीज़े है की नहीं तो आपको जो है कमपरिजेंट पता लग जाएगा और दोस्तो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ मैं कोई ही सैमसुंग का हेटर नहीं हूँ मैं दोस्तो मेरे पास अभी तक जो भी मोबाइल है सारे सैमसुंग का मोबाइल है अब अगर मेरा पुरारा सब्सक्राइबर है तो आपको तो पता ही होगा सैमसुंग जो है एक ऐसा डिवाइस है जिसमें दोस्तो आपको मिलता है सूपर एमुलेट डिस्प्ले जो काफी शांदार है और दोस्तो ये बात नहीं है कि दूसरे मोबाइल पर सूपर एमुलेट नहीं मिलता है लेकिन बजेट फोन में दूसरे पर जो सूपर एमुलेट जो उतना खास नहीं था जो Samsung को टक्कर दे पाए तो यहाँ पर बात ऐसा है कि Samsung जो है सब कुछ अपग्रेड कर रहा है अपने mobile के अंदर चाहे वो camera हो जाए चाहे हो battery हो जाए चाहे हो कुछ भी हो जाए ठीक है रैम बगर्या हो जाए लेकिन यहाँ पर दोस्तों Samsung एक चीज जो है अपग्रेड नहीं कर रहा है वह है दोस्तों प्रोसेसर तो चला जार वीडियो को कर लेते फटफट से स्टार्ट तो उस्तों यहाँ पर मैक बात कर रहा था प्रोसेसर की बारे में तो जो अभी मैक मोबाइल से शूट कर रहा हूं उसका ना हमें Samsung M30S तो आपको पता यह 2019 में आया था October के मैने पर 15 या 20 तारीक के बीच में कभी आया था याद नहीं है डेट तो उस मोबाइल पर जो है यूज हुआ था प्रोसेसर एक्जिनस 96001 और इसमें भी 2.3 गिगार्ट जो है आपको देखने को मिलता था और यह मोबाइल आया था 4GB रैम और 64GB स्टोर तो उसके बाद दोस्तों आपका February के February के मैने पर आपको देखने को मिला है M31 ठीक है तो दोस्तों उसमें भी आपको सेम जो है प्रोसेसर देखने को मिला है 9611 और दोस्तों अभी जो है M31 जो है लॉंच हो रहा है उसमें भी आपको देखने को मिलना है 9611 2.3 गिगार्ट पर तो दोस्तों यहाँ पर करीब करीब 8-9 महिना हो चुका है और यहाँ पर प्रोसेसर जो है अपग्रेड नहीं हो पाया Samsung के तरफ से और यहाँ पर तरह की कीजे जो है अपग्रेड करके इस mobile के अंदर डाला गया जो काफी अच्छा-च्छा feature जो है इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर प्रोसेशर जो है जो आट मैंने पूराने वाले फोन पे जो प्रोसेसर यूज किया था फोटोग्राफी भी करना चाहता हूं जैसे और आपको साथ में जो सूपर अमुलेट डिस्पले चाहिए तो आपके लिए जो है यह फोन वेस्ट रहेगा तो क्या-क्या इसके अंदर आपको हाइलाइट फीचर देखने को मिला है वह आप पहले यहां पर देख लो सबसे पहल 24 Megapixel का main camera देखने को मिल्ड़ा है जिसका aperture है 1.8 और इसके साथ आपको 12 Megapixel का 123 डिगरी अल्टर वाइड जो है जिसका aperture है 2.2 और इसके साथ आपको 5 mega-pixel का micro shot के लिए camera देखने को मिल रहा है तो यहां पे बात करें इसकी sensor की तो यहां पे sensor जो यूज़ हो रहा है वो है Sony का IM-682 और यहां पर देख लो कुछ फोटो बगेरा तो इस फोन में में हाइलाइट है जो आपको फोटो वीडियो दोनों में देखने को मिल रहा है और इसके साथ-साथ आपको camera की एंगेल अगेरा setting के एंगेरा देख लो यहां पर आपको फ्रांट केमेरा जो मिल रहा है इस मोबाल है और वो है 42 Megapixel का front camera और इसके साथ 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 आपको front camera पे single take slow motion और 4K का recording जो है मिल रहा है इस्प्ले जो होने वाला है और यहां पर यह स्क्रेंड का ratio होने वाला है 91% और यहां पर aspect ratio जो है 20 to 9 होने वाला है यहां पर battery की बात करें तो यहां पर आपको 6000 mh के battery देखना मिल रहा है और साथ में 25 watts का fast charger जो है आपको यहां पर देखना मिल रहा है और यहां पर प्रोसेसर की बात करें तो यहां पर आपको और यह पर ऊपर तोट देखने को मिल झांदर 512GB मेमरी जो लगा सकते हों यहांא। बात करीं मबलगे से क्योटी कि तो यहां पर आपको साइड फिंगरप्र असकेनर देखने को मिल जाता है। और यहाभ पे face lock जो हुआ है काफी fast जो है unlock होगा ऐसा यहाभ पे बिता जा रहा है तो tämä पना fast हुआ हने वाला है और यहां पे android वर्म वर्जिन वह को 10 देखने को मिलंगा और यहां पे आपको जो है केबिल मिलेगा डाटा केबिल उसके साथ 25 वाट का चार्जर देखने को मिलेगा और एक पीम एजिक्टर पीम जो है वो आपको देखने को मिलेगा उसके साथ साथ यहां पर यूजर मैनुवल गाइड जो होगा मतलब कि इस बोक्स के अंदर आपको कोई भी हेटफोन ज तब जाके आप जो यह फोन खरीच सकते हो तो यहां पर आपको दो वेरियंट देखने को मिल रहा है छे जीवी रायम के साथ 128 जीवी स्टोरेज वाला जो फोन है वह आपको देखने को मिल रहा है उननीस हाजार चार्सो निनावे रुपैपे और यहां पर एट जीवी राय देखने को मिलता है जो है 48 Megapixel 8 Megapixel 5 Megapixel का और यहां पर M31 पर जो है आपको वाइट कामेरा का सेट अप देखने को मिलता है जो है 64 Megapixel 8 Megapixel 5 Megapixel और 5 Megapixel का माइक्रो कैमेरा यहां पर आपको देखने को मिलता है 64 Megapixel का मेन कामेरा 12 Megapixel का आल्टरा वाइड और 5 Megapixel का डेप्थ और 5 Megapixel का माइक्रो यहां पर आप बात कर लिए इसके फ्रॉंट कैमेरा के बारे में तो M30s में आपको देखने को मिल रहा है 16 Megapixel का फॉर्ण कैमेरा और M31 पर आपको देखने को मिल रहा है और यहां पर आपको डिस्प्ले की बात करें तो यहां पर आपको कैने में पर करें आपको जो होगे अभी अभी केली और पर प्रोसेजर होए वही घिसापिता जो है यह नाइन्सिक्स डबलबन जो यह नों मुबाईल पर देखने को मिलेगा और त्री गिवार्ट पर यह बेस्ट यह यह थे तीनों फोन का ब्रॉसेशर और यहां पर तीनों फोन जो यह थे भी रैम पर आपको देखने को मिलेगा और यहां पर आपको impact जो है शूंग में में देखने को मिल जाएगा स्क्रीन पर देख सकते हूं कि मौइ इंटी ओनले टो यहां पर भी कि शार्ज़र आपको देखने को मिल रहा है उनके साथता जो है reverse charging भी उसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है तो बस यही था कुछ comparison जो तीनों फोन आट मैने के अंदर Samsung वालों ने निकाला है तो यह जो तीनों फोन है यहां पर आपको processor जो है सेम देखने को मिलेगा और RAM जो है आपको सेम देखने को मिलेगा जो है 6GB और यहां पर जो है M31 और M31S जो है वो 8GB पर आपको मिल जाएगा लेकिन M30S जो है 4GB और 6GB पर खतम होता है तो दोस्तो आज का वीडियो जो एई पर खतम होता है तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तो अभी तक मैंने चलन को अपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चलन को सब्सक्राइब कर दो और दोस्तो आप पर कॉन सा चीज जो सबसे अच्छा लगा है और कौन सा चीज़े कमिया लगा मुझे पता है कि आप प्रसेसर की बात वासे आए जो मैंने वीडियो में बता जाए तो थो कोमेंट पे जरूर बताना तो चलो आर मिलते अगला वीडियो पे और वीडियो जो है बहुत चल्दा आने वाला है तो बाई बाई गाइज